The Kerala story 5 मई को सिनेमा घरों में आने वाली है, जिसका ट्रेलर पिछले दिनों 26 अप्रैल को रिलीज हुआ था। इस फिल्म के आने से पहले ही इसको लेकर विवाद बढ़ गया है। ट्रेलर को देख कई लोग इस फिल्म के सपोर्ट में दिख रहे हैं तो कई लोग इसके खिलाफ। इस फिल्म पर रोक लगाने की मांग को लेकर सुप्रीम कोर्ट का रुख किया गया है, जिसमें कोर्ट ने इस याचिका पर तुरंत सुनवाई की मांग से इनकार कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने फिलहाल the Kerala story film पर रोक की मांग वाली याचिका पर सुनवाई करने से इनकार कर दिया। जस्टिस KM Joseph की बेंच के सामने फिल्म पर रोक लगाने की मांग करते हुए वरिष्ठ वकील कपिल सिब्बल ने मामले को उठाया। इस पर जस्टिस जोसेफ ने कहा, या तो आप हाई कोर्ट जाएं या मेंशनिंग के लिए उचित फोरम पर जाएं। सिब्बल ने कहा, फिल्म शुक्रवार को रिलीज होने वाली है। जस्टिस KM Joseph का उचित फोरम कहने का मतलब था कि मेंशनिंग के लिए आपको CJI के सामने जाना चाहिए था। दरअसल the Kerala story को लेकर सुप्रीम कोर्ट में मेंशन करते हुए कहा गया कि ये हेट स्पीच का मामला है, इसके लिए हमने हस्तक्षेप याचिका दाखिल की है, इसलिए इस मामले को हेट स्पीच से जुड़ी याचिकाओं के साथ जोड़कर सुनवाई की जाए। 5 मई को रिलीज होने वाली फिल्म the Kerala story, जिसमें 32,000 महिलाओं के धर्म परिवर्तन की कहानी को दिखाया गया है, जो नर्स बनना चाहती हैं, लेकिन बाद में वह ISIS में शामिल हो गई। इस फिल्म का टीजर हाल ही में रिलीज किया गया। इस फिल्म में दावा किया गया कि केरला की ऐसी करीब 32,000 लड़कियां व महिलाएं रहीं जिन्होंने पहले इस्लाम धर्म कबूल किया और फिर उन्हें सीरिया ले जाकर ISIS में शामिल करवाया गया। वहीं इस फिल्म को लेकर केरल के CM Pinarayi Vijayan ने आपत्ति जताई है। दूसरी तरफ मुस्लिम यूथ लीग की केरल राज्य समिति ने कहा कि फिल्म में गलत तथ्य दिखाकर लोगों को एक विशेष समुदाय के खिलाफ नफरत फैलाने की कोशिश की गई है। यदि कोई इस फिल्म की कहानी सच साबित कर देगा तो उसे 1 करोड़ देने की बात भी कही गई है।